जांच एजेंसी जो है उसको जांच में किसी तरह की जो है बाधा उत्पन्न नहीं की जा रही है, लेकिन जो आरोप जो लगाए जा रहे हैं वो यही लगाए जा रहे हैं कि चुनावी कैंपेन में लगातार जो है वो बाधा पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। जी।
लेकिन अब प्रदर्शन करेगी Congress. आर सी चौधरी बोल रहे हैं, सुनाते हैं।
देश की जनता में विश्वास खो चुकी भारतीय जनता पार्टी देश की प्रतिष्ठित जांच एजेंसियों के माध्यम से केंद्र की सरकार के खिलाफ आवाज उठाने वाले नेताओं पे ed, सी बी आई और I T के द्वारा प्रतिशोधपूर्ण कार्रवाई कर रही है। उसी का नतीजा यह है कि जो लगातार भारतीय जनता पार्टी और संघ के नेताओं पे मुखर हमलावर रहे, rajasthan congress के अध्यक्ष govind singh dotasara के निवास पे और Congress के अन्य नेताओं पे ed की कार्रवाई की गई। राज्य के अंदर चुनावी समय आने पे हम लगातार कहते रहे हैं कि केंद्रीय जांच एजेंसियां जो देश का गौरव होती हैं, उन्हें भारतीय जनता पार्टी ने अपने टूल के तौर पे, हथियार के तौर पे काम ना ले। भारतीय जनता पार्टी आरक्षित वर्ग के लोगों पे चिन्हित करके अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लोगों पे प्रहार कर रही है। भारतीय जनता पार्टी पेपर लीक के बहाने से ध्यान भटकाना चाहती है, युवाओं को गुमराह करना चाहती है। हम पूछना चाहते हैं, जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकारें हैं, जहां डबल इंजन की सरकारें हैं, उन राज्यों में जो पेपर लीक हुए वहां कितनी बार ed पहुंची, पेपर लीक करने वाले माफियाओं पे क्या कार्रवाई करके जेल की सलाखों के पीछे भेजा, भाजपा शासित राज्य सरकारों ने क्या सख्त कानून बनाए ताकि आने वाले भविष्य में पेपर लीक जैसी घटनाएं ना हो।
तो आर सी चौधरी को आप सुन रहे थे, जिन्होंने एक बार फिर से बीजेपी पर आरोप लगाए हैं और अब Congress ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि इस बार हम शांत नहीं बैठेंगे। बड़ी खबर जयपुर से आपको बताते चलें, मुख्यमंत्री ashok gehlot प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। साढ़े बारह बजे मुख्यमंत्री ashok gehlot प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। इस दौरान उनके साथ Congress प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा भी मौजूद रहेंगे। चुनाव से ठीक पहले ये प्रेस कॉन्फ्रेंस काफी ज्यादा अहम मानी जा रही है और हो सकता है जिस तरीके से ed की ओर से आज कार्रवाई की जा रही है और कई नेताओं के घर पर भी ed की टीम पहुंची, हो सकता है कि इसे भी लेकर वो बयान दे। लेकिन अब देखना दिलचस्प होगा कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुख्यमंत्री ashok gehlot क्या कुछ बोलते हैं, क्योंकि अब चुनाव बेहद नजदीक आ गए हैं, एक महीने का भी वक्त नहीं बचा है। ऐसे में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस काफी ज्यादा अहम है। चुनाव से ठीक पहले ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मुख्यमंत्री ashok gehlot की ओर से।
तो ed की ओर से भी कार्रवाई लगातार जारी है। तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। P C C chief Govind Singh Dotasara के आवास से लेकर निजी आवास और सरकारी आवास से लेकर इस वक्त टीम विधायक ओम प्रकाश हुडला के घर भी पहुंची। आपको बताते चले, निर्दलीय विधायक हैं, लेकिन हाल ही में उन्होंने Congress का दामन थामा है। जैसा कि हमने पहले ही बताया था कि अब सरगर्मियां तेज होंगी, राजस्थान का पारा थोड़ा और बढ़ने वाला है, क्योंकि ed की ओर से जो जांच की गई है, Congress की ओर से रिएक्शंस भी सामने आने लग गए। इससे पहले प्रवक्ता Congress के आर सी चौधरी को आपने सुना, जब वो कह रहे थे कि गलत और षड्यंत्र के तहत एजेंसियों का दुरुपयोग किया जा रहा है। पहले भी Congress इसे लेकर आरोप लगाती आ रही है। जब राहुल गांधी, सोनिया गांधी से पूछताछ की जा रही थी, उस दौरान भी इसे लेकर Congress की ओर से प्रदर्शन भी किया गया था और अब माना जा रहा है कि एक बार फिर से Congress इसे लेकर प्रदर्शन कर सकती है। तो दौसा से सहयोगी आशीष लगातार इस पूरी खबर पर नजर बनाए हुए हैं। आशीष, दौसा में कहां कहां पर कार्रवाई की जा रही है और अपडेट क्या मिल पा रहा है इसे लेकर?
बिल्कुल, दौसा की बात करें तो महुआ में ये कार्रवाई लगातार जारी है। महुआ में विधायक ओम प्रकाश हुडला का उकरुंद में पेट्रोल पंप है और इस पेट्रोल पंप पर ही उनका अस्थायी आवास है, जहां पर ed की टीम टीम सुबह से ही पहुंची है। करीब डेढ़ से दो घंटे ed की टीम को पहुंचे हुए हो चुके हैं। दो गाड़ियों में ed की टीम पहुंची है और लोकल पुलिस वहां पर मौजूद नहीं है। ऐसे में सी I S F के जो जवान हैं वो सुरक्षा के लिए वहां पर मौजूद हैं और लगातार कार्रवाई अंदर जारी है। हालांकि विधायक ओम प्रकाश हुडला अपने ये जो अस्थायी आवास है यहाँ पर मौजूद नहीं है। ऐसे में अभी यहाँ के आसपास सर्च अभियान चलाया जा रहा है, उनके आवास पर सर्च अभियान चलाया जा रहा है, लेकिन अभी तक ed के अधिकारियों की ओर से कोई ऑफिशियल बयान या फिर वो कोई जानकारी नहीं दी गई है। लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं कि जो रीट का पेपर लीक हुआ था उस मामले में पूछताछ की जा रही है, उस मामले में जानकारी की जा रही है, क्योंकि विधायक ओम प्रकाश हुडला का एक भाई हरिओम मीणा करीब दो हज़ार बाईस में गिरफ्तार हुआ था और वो उन्होंने भी एक फर्जी परीक्षार्थियों को बिठाया था। ऐसे में हो सकता है उस संदर्भ में बातचीत की जा रही हो, लेकिन जब तक पूरी डिटेल सामने नहीं आएगी तब तक कहना जल्दबाजी होगा। लेकिन कुल मिला के कहा जा सकता है कि राजस्थान में ed की एक बड़ी कार्रवाई है। रीट के जो पेपर लीक हुए हैं उस पूरे मामले में govind singh dotasara और विधायक ओम प्रकाश हुडला के जो आवास है वहां पर कार्रवाई जारी है। दौसा के महुआ में जो हाल ही में Congress में शामिल हुए हैं और Congress के प्रत्याशी वो बने हैं।
कार्रवाई चल रही है करीब आधा दर्जन के लगभग है, तो उसमें भी जो डोटासरा के जयपुर आवास पे भी है और भी है, तो उसको लेकर के क्या कहेंगे?
मैं कहना चाहूंगी जहां पर भी ये कार्रवाई चल रही है ये बेतुका कार्रवाई है, ये केंद्रीय जांच एजेंसियों का दुरुपयोग है। चुनावी समय को देखते हुए राजस्थान में Congress की सरकार बन बन रही थी और मैं कहना चाहूंगी कि निश्चित रूप से राजस्थान प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष सम्माननीय govind singh dotasara जी ने जब से राजस्थान में Congress के प्रदेश अध्यक्ष के रूप में पद संभाला है उस दिन से लेकर के वो आज तक बार बार आर एस एस को चेतावनी दे रहे थे कि हम यहाँ पर राजस्थान में सरकार बनाएंगे, उसी दुर्भावना से प्रेरित होकर के मोदी जी और मोदी जी की जो केंद्रीय जांच एजेंसी है वो अपने एजेंसियों का दुरुपयोग करके ऐसी कार्रवाई कर रहे हैं और किसानों को टारगेट किया जा रहा है।
क्या इसका चुनाव में चुनाव में कोई इसका फर्क पड़ेगा इसको लेकर के ed की जो कार्रवाई है Congress पर किस तरह का प्रभाव है?
कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सत्यमेव जयते। इस इस हाँ, इस चीज का फर्क ये जरूर पड़ेगा कि Congress Congress जो एक सौ छप्पन हमारा जो टारगेट है हम निश्चित रूप से उसको पूरा करेंगे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। सिर्फ मोदी जी के मन में भावना है और मुझे लगता है कि मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं रह करके बार बार राजस्थान को जिस हिसाब से टारगेट कर रहे हैं, बार बार सांसदों को या प्रत्याशी बनाया जा रहा है, उस हिसाब से मोदी जी जल्द ही प्रधानमंत्री की कुर्सी छोड़कर राजस्थान में सी एम की कुर्सी के लिए शायद ऐसा कर रहे हैं।
क्या करेंगे अभी आप लोग?
क्या करेंगे? हमें हमारे कार्यकर्ता हैं, हमें हमारे हमारे रणनीति बनाएंगे और आगे की रणनीति के लिए हम बात करेंगे।
तो फिलहाल आपने देखा कि ये थे Congress जिलाध्यक्ष सुनीता गिठाला।
तो Congress जिला अध्यक्ष को आप सुन रहे थे, जो अब साफ तौर पर कह रही हैं कि हम डरने वाले नहीं हैं। लगातार इससे पहले राहुल गांधी भी यही कहते आ रहे थे कि डरो मत, और Congress का दावा है कि हम अभी भी मिशन एक सौ छप्पन लेकर चल रहे हैं और इस कार्रवाई का चुनाव पर कोई असर नहीं पड़ेगा। तस्वीरें भी लगातार आपको दिखा रहे हैं। संदीप लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, dotasara के आवास के घर के बाहर मौजूद है, जहां पर इस वक्त ed की टीम पहुंची हुई है। संदीप, अब रिएक्शन सामने आने लग गए हैं और Congress निश्चित तौर पर आरोप लगा रही है बीजेपी पर कि दुरुपयोग किया जा रहा है जांच एजेंसीज का।
समर्थक थे वो पूरी तरह से शांत थे, लेकिन अब